नमस्कार दोस्तों, बैंक ऑफ बड़ौदा ने बरसात के दिनों में monsoon dhamaka deposit scheme launch कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये एक स्पेशल FD स्कीम है जिसको कि बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल में ही लॉन्च किया है और इसका नाम दिया है monsoon dhamaka डिपॉजिट स्कीम। इस नाम से दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा ने दो स्कीम लॉन्च किया है जिस, जिसके बारे में हम लोग आगे वीडियो में जानेंगे। और जैसा कि आपको पता ही है कि हर स्कीम की तरह इस स्कीम में भी सीनियर सिटीजन को कुछ खास मिलने वाला है, सीनियर सिटीजन को इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट मिलने वाला है। तो क्या क्या मिलेगा इस स्कीम में, वीडियो में हम लोग उसके बारे में दोस्तों आगे चर्चा करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए। और आपको क्या करना है आपको पता ही है, वीडियो पसंद आएगा तो इसको लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते ही जाना है। तो फटाफट से दोस्तों आइए जानते हैं monsoon dhamaka डिपॉजिट स्कीम के बारे में। बैंक ऑफ बड़ौदा ने दोस्तों दो तरह का monsoon dhamaka डिपॉजिट स्कीम लॉन्च किया है। एक है 333 दिनों का स्कीम और दूसरा है 399 दिनों का स्कीम। 333 दिनों यानी कि 11 महीने 3 दिन का स्कीम, एक साल से भी कम का स्कीम है। और दूसरा जो स्कीम है वो एक साल एक महीने 4 दिनों का स्कीम। ये दोनों स्कीम में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, चाहे तो आप एक स्कीम में भी कर सकते हैं, चाहे तो आप दोनों स्कीम में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए काफ़ी अच्छी स्कीम है दोस्तों, एक ग्यारह महीने का और एक साल एक महीने का, दोनों स्कीम काफ़ी अच्छी है। अब इसके interest rate की बात करें दोस्तों तो जैसा कि आपको पता ही है कि दो तरह का आपको interest rate मिलने वाला है इसमें, एक कलेबल एक नॉन कलेबल, यानी कि एक में आप जो है प्रीमेच्योर क्लोज कर सकते हैं और इसमें आप प्रीमेच्योर क्लोज नहीं कर सकते हैं। तो दोनों तरह के स्कीम के बारे में हम लोग बात कर लेंगे। पहले बात करते हैं 333 दिनों की। तो 333 दिनों के स्कीम में जो जनरल सिटीजन को interest rate मिल रहा है वो 7.15 मिल रहा है और सीनियर सिटीजन को जैसा कि आपको पता है 0.5% ज़्यादा मिलता है, तो सीनियर सिटीजन को इसमें 7.65 interest rate मिल रहा है और इसमें नॉन कलेबल वाला रूल लागू नहीं होगा क्योंकि ये एक साल से कम का स्कीम है। दूसरा 399 दिनों का जो FD है उसमें जनरल सिटीजन को 7.25 interest rate मिल रहा है और सीनियर सिटीजन को 7.75 interest rate मिल रहा है। और ये जो भी इंटरेस्ट आप देख रहे हैं दोस्तों, इसमें आपको कंपाउंड इंटरेस्ट का ये फैसिलिटी मिलेगा, तो इसमें एक्चुअल इंटरेस्ट जो होगा वो और ज़्यादा होगा। और फिर नॉन कलेबल FD में जो मिलेगा 399 दिनों में, उसमें जनरल सिटीजन को 7.40 और सीनियर सिटीजन को 7.90% इंटरेस्ट है। नॉन कलेबल FD कितना का होगा, आप अगर 1 करोड़ से ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं तभी आप नॉन कलेबल FD में इन्वेस्ट कर सकते हैं, उससे अगर आप कम का करेंगे तो फिर कलेबल FD में ही इन्वेस्ट होगा। तो ये तो होगा interest rate की बात दोस्तों। अब आगे इसके बारे में और भी विस्तार से जानते हैं कि और क्या क्या मिल रहा है इस स्कीम में। पहले आप इस पोस्टर को देखिए, बैंक ऑफ बड़ौदा ने ये पोस्टर जारी किया है, इसमें सब लिखा है secure high returns with BOB monsoon dhamaka deposit scheme 7.65 and 7.90% for 399 day. ये सब तो मैंने आपको पहले बता दिया, आप इस पोस्टर को देखिए। monsoon dhamaka बारिश में कैसे छतरी के नीचे खड़े हैं ये पूरी फैमिली और अपना हाई रिटर्न सिक्योर कर रहे हैं। उसी तरह से आप भी बैंक ऑफ बड़ौदा में जमा करके दोस्तों आप भी अपना हाई रिटर्न सिक्योर कर सकते हैं। फिर डिपॉजिट लिमिट के बारे में आपको बता देते हैं दोस्तों, तो कम से कम आपको एक हज़ार रुपया जमा करना है, एक हज़ार का ही FD होगा और मैक्सिमम आप इसमें 3 करोड़ ही जमा कर सकते हैं। 3 करोड़ से ज़्यादा का आप FD इसमें नहीं कर सकते हैं। अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहक हैं तो आप ब्रांच जाके भी कर सकते हैं या फिर इंटरनेट बैंकिंग का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और बैंक ऑफ बड़ौदा का जो वर्ल्ड ऐप है उससे भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप ग्राहक नहीं हैं बैंक ऑफ बड़ौदा के तो आपको ब्रांच जाके ही सिर्फ इन्वेस्ट करने की सुविधा मिलेगी।
बाकी ये दोनों सुविधा आपको नहीं मिलेगी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ रहे हैं तो फटाफट लाइक शेयर करते रहिए वीडियो को, क्योंकि और भी लोगों को इसके बारे में जानकारी प्राप्त होते रहनी चाहिए। फैसिलिटीज की बात करें दोस्तों तो जैसे आपके आपको पता ही है, हर तरह की बेसिक फैसिलिटीज FD में जो मिलते हैं वो भी इसमें मिल रही है। नॉमिनेशन की फैसिलिटी आपको मिल जाएगी, लोन की भी फैसिलिटी आपको इस स्कीम में मिल जाएगी, आप FD पे लोन भी ले सकते हैं। और प्री मैच्योर क्लोजर करने की भी फैसिलिटी मिल जाएगी। किसमें मिलेगी दोस्तों, जो 399 दिनों वाली स्कीम है और 333 दिनों दोनों में आपको प्री मैच्योर क्लोजर करने की फैसिलिटी मिल जाएगी। इसमें एक और फैसिलिटी मिल जाएगी मंथली और क्वार्टरली पे आउट की, यानी कि आप इंटरेस्ट अगर मंथली लेना चाहते हैं तो मंथली भी मिल जाएगा, या फिर आप इंटरेस्ट तीन तीन महीने पे लेना चाहते हैं तो तीन तीन महीने पे भी मिल जाएगा। लेकिन ये फैसिलिटी जो है सिर्फ 399 दिनों वाली स्कीम में ही अवेलेबल है, 333 दिनों वाली स्कीम में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि वह एक साल से कम का FD है। तो ये सब हो गए फैसिलिटीज की बात दोस्तों। और सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है वो है इंटरेस्ट, ब्याज कितना मिलेगा, मैच्योरिटी वैल्यू क्या होगी, तो उसके बारे में हम लोग आगे जानने वाले हैं, इसलिए वीडियो को छोड़ के जाइए मत। मैच्योरिटी वैल्यू की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले जानते हैं 333 दिनों के टेन्योर में कि कितना मैच्योरिटी मिलेगा। प्रिंसिपल वैल्यू को हम लोग एक लाख मानते हैं कि अगर हम एक लाख रुपया इन्वेस्ट करेंगे तो 333 दिनों में क्या ब्याज मिलने वाला है। तो जनरल सिटीजन को जो ब्याज मिलेगा दोस्तों वो छः हज़ार छः सौ उनासी रुपया मिलेगा 333 दिनों में, और वहीं सीनियर सिटीजन को मिलेगा सात हज़ार एक सौ अंठावन रुपया। इतना ब्याज तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस 365 दिनों में भी नहीं दे रहा है, जितना कि ब्याज आपको 333 दिनों में ही बैंक ऑफ बड़ौदा में मिल रहा है। फिर 399 दिनों के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, तो 399 दिनों में अगर आप एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो जनरल सिटीजन को आठ हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपया ब्याज मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न माना जाएगा। और सीनियर सिटीजन को वहीं पे आठ हज़ार सात सौ तिरपन रुपया रिटर्न मिल रहा है, यानी कि एक लाख में आपको आठ हज़ार सात सौ तिरपन रुपया लगभग एक साल में मिल रहा है। ये ब्याज आपको बैंक ऑफ बड़ौदा के जो monsoon dhamaka FD है उसमें आई है, तो ये काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल रहा है दोस्तों। फिर उसके बाद और भी एक जानकारी आपको जानना जरूरी है टैक्स से संबंधित। टैक्स के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। तो जैसा कि आपको पता है टैक्स तो आपको देना ही पड़ेगा, टैक्स भरना ही पड़ता है आपके ब्याज पे। लेकिन कब भरना पड़ेगा, जब आपका जो है चालीस हज़ार से ज़्यादा ब्याज होगा। और सीनियर सिटीजन अगर आप हैं तो आपको पचास हज़ार से ज़्यादा ब्याज अगर आपको मिल रहा है तब आपको टैक्स देना पड़ेगा। यानी कि कम से कम आप सात लाख का FD अगर करते हैं या उससे ज़्यादा का तभी आप टैक्स देना पड़ेगा। और अगर उससे ज़्यादा का FD करते हैं तो इस टैक्स से बचने का एक और रास्ता है, आप अगर फिफ्टीन जी या फिफ्टीन एच, फिफ्टीन एच किसके लिए, जो सीनियर सिटीजन है उनके लिए, और फिफ्टीन जी जो है नॉर्मल सिटीजन है उनके लिए, ये दोनों फॉर्म अगर आप भर के बैंक में जमा करते हैं तो आपका कितना भी इंटरेस्ट आएगा तो उस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर आप इनकम टैक्स भरते हैं तो वहाँ पे आपको वेबसाइट में शो करेगा कि आपको कितना ब्याज मिला है इस स्कीम से, तो ये सब देख के आप इन्वेस्ट कीजिएगा। तो ये तो हो गई दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा की जो monsoon dhamaka FD scheme है उसके बारे में। आप हमें कमेंट करके बताइए दोस्तों कि आपको ये जानकारी कैसी लगी, पसंद आई है तो लाइक करना है, शेयर करना है, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर से एक बार बोल रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।